आप सबको जय मसीह की। एक बार फिर से हम लोग अपने घरों पे बैठे हैं क्योंकि लॉकडाउन फिर से जुलाई में बढ़ गया है और चर्च अभी भी नहीं खोले गए हैं। तो परमेश्वर का हम धन्यवाद करते हैं कि इस अवसर के लिए कि एक बार फिर से आज उसने मौका दिया कि हम सब मिलकर परमेश्वर के वचन को सुन सके। जो आज का हमारा थीम है वो है परमेश्वर के प्रेम के समान दूसरों के लिए हमारे हमारा प्रेम भी असीमित होना चाहिए। और आज जिस पैसेज पे हम विचार करेंगे वो है मती, उसका पाँच बाब और अड़तीस से अड़तालीस आयत तक। काफ़ी साल पहले अराउंड उन्नीस सौ उनतालीस में रेंसबर्ग नाम की एक जगह पे जो जर्मनी में है और बर्लिन के 90 किलोमीटर नॉर्थ में है, वहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स लगाए गए थे और वहाँ पे करीब नब्बे हज़ार महिलाएँ और बच्चों को वहाँ पे बंदी बना के रखा गया और उनका उनका मर्डर करा गया, जो कि नाजियों नाजीज के द्वारा किया गया था। तो वहीं पे एक और व्यक्ति थे जिनका नाम कोरी टेन बूम था और उन्होंने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था the hiding place. उन्होंने उस अपनी किताब में ये लिखा था कि जब वो वहाँ पे थे और जब वो बच्चे और महिलाएँ मारे गए थे तो उनमें से एक बच्चे के कपड़ों में से उनको एक चिट मिली थी, पर्ची मिली थी और उस पर एक प्रार्थना लिखी हुई थी और वो प्रार्थना कुछ इस तरह की थी कि हे परमेश्वर, जो अच्छे हृदय वाले लोग हैं आप उनको याद रखना और साथ ही आप उन लोगों को भी याद रखना जिनके हृदयों में, जिनके मनों में बुराई है, लेकिन उनकी उस बात को याद नहीं रखना जिसके द्वारा जो वो हम पे सफरिंग हमें दे रहे हैं, जो अत्याचार हम पे कर रहे हैं, आप उनको याद मत करना, बल्कि इस बात को आप याद रखना कि इस अत्याचार के द्वारा, इस सफरिंग के द्वारा जो हम यहाँ पे सह रहे हैं, हमारी फेलोशिप जो हमारी यहाँ पे लोगों के हमारी है, हमारी जो वफादारी आपके प्रति है, हमारा जो हमारे मन में जो ह्यूमिलिटी है, दीनता है, उसको आप याद रखना और उसके द्वारा जो फल हम अर्जित करते हैं उनको याद रखना। और जब आप हमारे जो प्रोसिक्यूटर हैं, जो हमें सताने वाले हैं, वो उनका जब आप वो न्याय के लिए जब आपके सामने आते हैं तो आप उन फलों का इस्तेमाल उनको माफ़ी के लिए करना। तो ये प्रार्थना जो एक बच्चे ने उन लोगों के लिए करी जो उनको सता रहे थे, जिन्होंने उनको जिन्होंने उनको मार दिया, उनकी हत्या कर दी, लेकिन वो बच्चे उस प्रार्थना में कहता है कि आप हमारी जो अच्छाई है, जिस जो अच्छाई के द्वारा हमारे जो फल हैं, उनका इस्तेमाल आप हमारे सताने वालों को माफ़ करने के लिए करना।
तो आज जब हम जो वचन भी आज हमारा है कि हमें हमारा जो मन में प्रेम है वो दूसरों के प्रति असीमित होना चाहिए, जिस प्रकार से परमेश्वर का प्रेम हम सबके लिए असीमित है। परमेश्वर का प्रेम हमारे लिए कभी ख़त्म नहीं होता है। और आज जो वचन है उसकी जो सबसे लास्ट आयत है, वर्स अड़तालीस है, जो पांच बाप उसकी अड़तालीस आयत, वहाँ लिखा है, इसलिए चाहिए कि तुम सिद्ध बनो जैसा तुम्हारा स्वर्गीय पिता सिद्ध है। तो प्रभु यीशु मसीह हमसे कहते हैं कि हमें सिद्ध बनना है, और ना केवल वो हमें सिद्ध बनने के लिए कह रहे हैं, बल्कि वो कहते हैं कि यदि कोई तेरे दाहिने गाल पर थप्पड़ मारे तो अब तू अपना दूसरा गाल भी फेर दे। और आगे वो कहते हैं कि ना केवल तू अपने पड़ोसी से बल्कि अपने दुश्मनों से भी प्यार कर। तो आज ये जो बातें जो वचन में हमें मिल रही हैं, इनको अगर हम मानने जाएं आज के समय में, अगर हम सोचें कि हम इन पे चलें, तो ये बहुत मुश्किल है, बहुत ही कठिन है इन सबको अपने जीवन में लाना कि हम, हमें कोई अगर मारने आया है तो हम अपना दूसरा गाल आगे कर दें, या हम अपने, जैसे हम अपने आप पड़ोसी से या अपने करीबियों से प्यार करते हैं, उसी प्रकार हम उनसे भी प्यार करें जिनको हम अपना दुश्मन समझते हैं, तो ये बहुत मुश्किल चीज़ है। तो आज जो सेक्शन हमारे लिया गया है, जो हमने पढ़ा है या जो हमारे लिए आज का जो विचार करने के लिए पैसेज है, वो उसको हम अगर हम देखें तो वो उसके कॉन्टेक्स्ट को देखें तो वो जो पहाड़ी उपदेश है, जो यीशु मसीह ने पहाड़ी उपदेश दिया और जो तीन, तीन बापों में बटा हुआ है, पाँच छः सात, इन तीनों में वो उस, वो है। तो उसके हम पांचवें बाप के आखिरी सेक्शन में है जहाँ पे इसके बारे में हम पढ़ते हैं। और जब ये जो पहाड़ी उपदेश जो स्टार्ट होता है वो धन्यवादियों के साथ स्टार्ट हुआ, जब यीशु मसीह ने कहा कि धन्य वे जो मन के दीन है क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है, धन्य वे जो नर्म है क्योंकि पृथ्वी के वे अधिकारी होंगे। तो इसी तरह से हम यहाँ पे हम धन्यवादियों को देखते हैं। और ये सारी जो धन्यवादियाँ हैं या जो बीएटीट्यूड्स है, ये आज के संदर्भ में, आज के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो बहुत ही उलट है, क्योंकि आज उन लोगों को धन्य माना जाता है जो अमीर है या जो खुश है, उन लोगों को लिए धन्य माना जाता है। लेकिन यहाँ पे प्रभु यीशु मसीह कह रहे हैं जो मन के दीन है, मन से गरीब है, या जो शोक करते हैं, जो दुखी हैं, तो उनके लिए वहाँ पे कहते हैं यीशु मसीह। और उसके बाद हम देखते हैं कि एक साथ छह अलग-अलग चीज़ों पर यीशु मसीह बात कर रहे हैं, शिक्षा दे रहे हैं। छह अलग-अलग ऐसी जो व्यवस्था की चीज़ें हैं जिसके बारे में वो बता रहे हैं, जिसको जो यहूदी थे वो फॉलो करते थे, और उन छह चीज़ों को अलग तरीके से वो बता रहे हैं, क्योंकि हर एक जो बात है, जो छह, छह चीज़ें हैं जिसमें क्रोध और हत्या, व्यभिचार, तलाक, शपथ, प्रतिशोध, प्रे, शत्रु और प्रेम। तो इसमें हर एक जब वो स्टार्ट करते हैं तो वो कहते हैं कि तुम सुन चुके हो।
और फिर आगे वो कहते हैं कि परंतु मैं तुमसे ये कहता हूँ। तो इन सब में हम ये देखते हैं कि यीशु मसीह बता रहे हैं कि तुम ये सुन चुके हो, तुम ये फॉलो कर रहे हो, लेकिन मैं तुमसे ये करने के लिए कह रहा हूँ। तो इसमें जो सबसे पहली चीज़ है कि वो यीशु मसीह कहते हैं क्रोध और हत्या, कि तुम सुन चुके हो कि पूर्व काल में लोगों से कहा गया था हत्या न करना, और जो कोई हत्या करेगा वो कचहरी में दंड के योग्य होगा, परंतु मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कोई अपने भाई से पर क्रोध करेगा वह कचहरी में दंड के योग्य होगा। तो यहाँ पे ये जो यीशु मसीह बता रहे हैं कि हम जो क्रोध करने वाला भी एक हत्या के जो दोषी है उसके बराबर होगा। और हम सब सोच सकते हैं कि हम में से कोई ऐसा नहीं होगा जो गुस्सा ना करता हो या जिसको गुस्सा ना आया हो। और जो फिर आखिरी इन छह चीज़ों में जो आखिरी दो बातें हैं, जो दो चीज़ें हैं जो आज जिस पे हम विचार कर रहे हैं कि प्रतिशोध और शत्रुओं से प्रेम, तो वो, वो हम देखते हैं कि वो इन जो छह कहावतें हैं, जो छह चीज़ें यीशु मसीह ने जिसके बारे में बताया, उनमें आखिरी में दो ये चीज़ें हैं। और इसके बाद इन छह चीज़ों का जो पूरी तरह से जो यीशु मसीह जिस जो इस बात को ख़त्म करते हैं तो वो ये कहते हैं कि सिद्ध बनो कि जैसे तुम्हारा स्वर्गीय पिता सिद्ध है। तो जब हम यहाँ पे देखते हैं कि यीशु मसीह हमें सिद्ध होने के लिए कह रहे हैं, और सिद्ध होने के लिए फिर हम आगे देखते हैं कि जब अड़तीस वचन से कि तुम सुन चुके हो कहा गया था आग के बदले आंख और दांत के बदले दांत। यहाँ पे यीशु मसीह जो है निर्गमन और उसका 21 बाब और उसकी 24 आयत को कोट करके बता रहे हैं कि वहाँ पे लिखा है कि आंख के बदले आंख और दांत के बदले दांत। लेकिन यहाँ पे यीशु मसीह जो बता रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि जो एक बदला लेने के लिए, जो एक लिमिटेशन लाने के लिए ये जो कानून बनाया गया था कि अगर कोई किसी को डंडे से मार रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो जो जिसको मारा है वो जाके उसको चाकू घोंप दे और उसको हत्या कर दे, या कोई किसी को किसी की एक भेड़ को चुरा रहा है तो दूसरा बदले में जाकर उसकी दस भेड़ों को चुरा ले। उस चीज़ को ख़त्म करने के लिए कि जिसका जिस जितना नुकसान हुआ है तो उतना ही उसको दंड मिलना चाहिए, उससे ज़्यादा दंड नहीं मिलना चाहिए। इसलिए ये जो कानून था तो वो उसको जो बदला था उसको लिमिट करने के लिए बनाया गया था। और जो यहूदी लोग थे वो इसको फॉलो भी कई सदियों से उसको फॉलो करते आ रहे थे। और जब यीशु मसीह के टाइम पे जो रब्बीस थे, जो याजक थे, उन्होंने इसको इतना आसान कर दिया था, सरल कर दिया था कि जो कंपनसेशन था वो फाइनेंस फाइनेंशियली भी किया जा सकता था कि अगर किसी का कोई नुकसान हुआ है, अगर चोट लगी है तो उसको पैसा देकर उसको बात को ख़त्म किया जा सकता था। और ये इस तरह से वो उस समय वो चल रहा था। लेकिन यहाँ पे यीशु मसीह जो अपने जो उस समय उसके सामने जो लोग बैठे थे या जो हम उसके शिष्य हैं, हमें ये सिखाना चाह रहे हैं कि कि जो उस समय जो लोग उसके सामने बैठे थे उनको ये सिखाना चाह रहे थे कि जो रोमन जिन्होंने उनके ऊपर प्रभुता कर रखी थी, जिन्होंने उनके ऊपर उनका कब्जा था, वो उनको हर उनके रिलीजन को भी उसको नीचा दिखाते थे, उनको हर समय उनको ह्यूमिलेट किया जाता था यहूदियों को, उनको फिजिकली हार्म पहुंचाया जाता था। तो जब ये सब यातनाएँ उन पे हो रही थी तो जाहिर सी बात है कि अंदर ही अंदर उनके मन में उनको लेकर गुस्सा पनप रहा था और वो गुस्सा कहीं वायलेंस के रूप में ना हो ना हिंसक रूप ना ले ले, इसको बताने के लिए यीशु मसीह इस यहाँ पे बात कह रहे हैं। और जब हम देखते हैं कि यीशु मसीह आगे कहते हैं कि तुम सुन चुके हो कि कहा गया था आंख के बदले आंख और दांत के बदले दांत, परंतु मैं तुमसे कहता हूँ कि बुरे का सामना ना करना। तो यहाँ पे यीशु मसीह ये नहीं कह रहे हैं कि बुराई का सामना ना करना या बुरे का सामना ना करना, कि हम चुपचाप खड़े रहें या हम साइड हो जाएं या हम सोचें कि ये तो चलो चलता है, हम इसको, हमें इसके, इसके, इसका जवाब नहीं देना है, बल्कि जवाब देना है लेकिन हिंसक रूप में जवाब नहीं देना है। क्योंकि हम यहाँ पे देखते हैं कि यीशु मसीह को जब शैतान के द्वारा टेम्प्ट किया गया था, उसके साथ उसकी परीक्षा ली गई थी और उसने वहाँ पे उसका सामना किया था, पर वो वचन के द्वारा किया था। तो इसी तरह से वो कहता है कि हमें भी जो यहाँ पे जो हमारे लिए यीशु मसीह सिखाता है कि हमें भी उसका सामना हिंसक होके नहीं करना है, उसको हम प्रेम के द्वारा, जो प्यार के द्वारा उसका हमें जवाब देना है। और आगे भी उसके लिए फिर वो यीशु मसीह हमें और एग्जाम्पल देते हैं कि अगर कोई तुमसे, कोई तुम्हारे गाल पे एक थप्पड़ मारे तो अपना दूसरा भी उसके आगे कर दो, या फिर कोई अगर तुम्हें, तुम पे कोई, तुम नालिश करके तुमसे कुर्ता लेना चाहे तो उसको दोहरा भी दे दो, और जो कोई तुमसे बगैर भर कोस भर बगैर में ले जाए उसके साथ दो कोस चले जा। तो यहाँ पे जो ये यीशु मसीह ने जो हमें एग्जाम्पल दिए हैं या जो हमें बताया है कि हमें कैसे क्या करना है, तो इसमें यह है कि अगर वो कह रहे हैं यीशु मसीह के अगर कोई तुम्हारे एक गाल पे थप्पड़ मारे कि दूसरा भी कर दो, यानी कि अगर कोई किसी के गाल पे अगर थप्पड़ मारता है, दाहिने गाल पर सीधे गाल पर थप्पड़ अगर मैं किसी को मारना चाहूँ तो मैं उसको ऐसे करके नहीं मार सकता, मुझे या तो मैं उसको ऐसे मारूंगा या उल्टे हाथ से मारूंगा। तो वो उस, उस जिस व्यक्ति को थप्पड़ मारा जा रहा है उसके लिए वो एक बेइज्जती की बात होगी, बहुत शर्म की बात होगी, ह्यूमिलिएशन होगी। तो वो उस चीज़ को यीशु मसीह बता रहे हैं कि अगर किसी की ऐसे ह्यूमिलिएशन होती है तो वो उसके अंदर रिटेलिएट करने का इच्छा आती है कि वो मैं अभी बदला लूँ, तो उसको शांत करने के लिए वो कहता है कि तुम अपना दूसरा गाल भी आगे कर दो। उससे ये होगा कि जो सामने मारने वाला है वो शायद शर्मिंदा हो जाएगा और वो ये सोचेगा कि अरे मैंने इसे थप्पड़ मारा और ये कह रहा है मेरे दूसरे गाल पे भी थप्पड़ मार दो। और फिर दूसरी चीज़ जो यीशु मसीह कहते हैं, कोई तुम्हारा अगर धोरा ले तो अपना उसको कुर्ता ले तो अपना धोरा भी दे दो, यानी कि और उसको शर्मिंदा करो कि तू ये इसके अलावा ये भी ले जा। फिर तीसरी चीज़ वो कहते हैं कि अगर कोई दो कोस बेकार में तुम्हें ले जाए तो तुम उसके साथ दो कोस चले जाओ, यानी कि जब वो जो जो रोमन सोल्जर्स होते थे वो अपना सामान लोगों के ऊपर दे देते थे कि वो उनको एक, उनको ये आज्ञा थी कि एक मील तक उनको लेके जाए। तो वो यीशु मसीह कह रहा है कि तुम उनका सामान लेके दो मील तक, दो मील तक चले जाओ, दो कोस तक चले जाओ, ताकि वो भी ये सोचने पे मजबूर हो जाए कि मैंने तो उसको एक मील के लिए बोला था, ये दो मील मेरे साथ चला है या दो कोस चला है, तो वो उस चीज़ को उससे द्वारा उसको शर्मिंदा किया जा सके। और तो ये चीज़ यीशु मसीह सिखा रहे हैं। और जो यीशु मसीह यहाँ पे जो सिखाते हैं वो उसका पीछे जो प्रिंसिपल हम कह सकते हैं, जो सिद्धांत है, वो ये है कि हमारे मन में प्रेम होना चाहिए, जो कि अगले सेक्शन में हम देखेंगे, जो कि ब-, पा-, पाँच बाब तैंतालीस से पैंतालीस आयत में है कि अपने प-, शत्रुओं से प्रेम करें, अपने बैरियों से प्रेम रखो। तो वहाँ लिखा है, तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि अपने पड़ोसी से प्रेम रखना और अपने बैरी से बैर, परंतु मैं तुमसे कहता हूँ कि अपने बैरियों से प्रेम रखो और अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो, जिससे तुम अपने स्वर्गीय पिता की संतान ठहरोगे, क्योंकि ये भलों और बुरों दोनों पर अपना सूर्य उदय करता है और धर्मियों और अधर्मियों पर में बरसाता है। तो यहाँ पे जो ये आगे यीशु मसीह बत-, बता रहे हैं कि हमें अपने बैरियों से प्रेम रखना है, अपने शत्रुओं से प्रेम रखना है, तो वो उसका जो इलिस्ट्रेशन है वो हमें वर्ष अड़तीस, उनतालीस और चालीस और इकतालीस में बता चुके हैं कि जो तुम्हारी आँख, अ, थप्पड़ मारे तो तुम उसको उसके सामने अपना दूसरा गाल कर दो, या जो तुम्हारे को एक कोस लेके जाए तो उसके साथ दो कोस चल दो, तो कोई तुम्हारा दोहरा ले, वो कुर्ता ले तो उसको दोहरा दे दो। तो वो क्योंकि वो सारे जो ऐसा हमारे साथ करते हैं वो हमारे लिए, हमारे लिए हमारे दुश्मन हैं या हमारे बैरी हैं जो हमसे बैर रखते हैं। और जैसा भी मैंने कहा कि इसका जो यीशु मसीह जो सिखाने का जो इसका नकारात्मक जो रिस्पॉन्स यीशु मसीह कह सकते हैं हम, जो हम लोग सोचेंगे कि ऐसा नकारात्मक रिस्पॉन्स है कि हम चुपचाप इन चीज़ों को हमें सहना होगा, लेकिन उसका जो पीछे का जो सिद्धांत है वो ये है कि हमें हमारे मन में प्रेम होना चाहिए। जिस तरह से परमेश्वर हमसे प्रेम रखता है वही प्रेम हमारे अंदर होना चाहिए, क्योंकि वो कह रहा है कि तुम सुन चुके हो कि अपने पड़ोसियों से प्यार करो और अपने दुश्मनों से, अपने बैरियों से, अ, बैर रखो, लेकिन मैं तुमसे कहता हूँ कि तुम अपने बैरियों से प्रेम रखो और अपने सताने वालों के लिए प्रार्थना करो। तो यहाँ पे जिस प्रेम की जिस, अ, की बात कर रहे हैं यीशु मसीह, जिस प्यार की बात कर रहे हैं, तो वो अगर हम, अ, देखें जो, जो ग्रीक वर्ड है अगापे लव, जो परमेश्वर का प्रेम जो हम सबके साथ है उसको, अ, अगापे लव कहते हैं। तो वही प्यार, वही अगापे लव हमारे अंदर होना चाहिए। अगापे लव में ये हो-, अ, जो होता है वो कि उसमें एक तरफा हम प्यार कर रहे हैं लेकिन हम उसके बदले में पाने की कुछ इच्छा ना रखें, या उसके बदले में हम ऐसी कोई हमारे मन में वो ना हो कि मैं इसको प्यार कर रहा हूँ ये भी मुझे प्यार करे, क्योंकि परमेश्वर जो है वो सबसे बराबर प्रेम रखता है, चाहे वो, अ, अधर्मी हो चाहे वो धर्मी हो, क्योंकि हम देख रहे हैं कि वो सब पे मह बरसाता है और सब पे सूर्य उदय, सर-, सूरज की रोशनी सबके लिए होती है। ऐसा नहीं कि सिर्फ धर्मियों के लिए सूरज की रोशनी होती है, बाकी जो अधर्मी है वो अंधेरे में होते हैं, या बारिश होती है वो सिर्फ अधर्मियों के लिए होती है, जो ध-, अ, धर्मियों के लिए होती है, और जो अधर्मी है उनके लिए बारिश नहीं होती।
परमेश्वर सारे जगत को, क्योंकि हम जानते हैं कि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना इकलौता बेटा दे दिया, तो सारे जगत से प्रेम रखता है, सारे लोगों से प्यार रखता है, और वैसे ही प्यार हमारे अंदर भी होना चाहिए। हम सबसे प्यार करें, चाहे वो हमारे अपने हो, चाहे हमारे पड़ोसी हो, चाहे वो हमारे दुश्मन हो, चाहे उन्होंने हमारे साथ कितना भी गलत काम किया हो, कितना भी हमें सताया हो या हमारे विरुद्ध में कार्य किया हो, लेकिन अगर हम उनसे प्यार, हमें उनसे प्यार रखना है। जो एग्जाम्पल यीशु मसीह ने, वो केवल यीशु मसीह जो थे वो केवल शिक्षाएं नहीं देते थे, बल्कि वो उसके साथ अपने खुद करके उसको एग्जाम्पल सेट करते थे। और उसी तरह से उन्होंने एग्जाम्पल सेट करा कि वो क्रूस पर उन्होंने अपनी जान दे दी, और जिन्होंने उस पर उसको क्रूस पर चढ़ाया था उन सब के लिए उन्होंने क्षमा मांगी कि हे पिता, ये नहीं जानते, इनको क्षमा कर, ये नहीं जानते कि क्या कर रहे हैं। तो वो इसी वजह से कि उनके मन में उनके लिए प्रेम था। तो वही प्रेम आज यीशु मसीह चाहते हैं कि हमारे अंदर हो, और अगर वो हमारे अंदर वो प्रेम होगा तो वो हमें, वो हमें जिससे तुम अपने स्वर्गीय पिता की संतान ठहरोगे। तो अगर हम हमारे मन में वही प्यार होगा और हम एक दूसरे से, हर एक जन से प्यार करेंगे, तो हम अपने परमेश्वर पिता की संतान ठहरेंगे। और उसके बाद ये, क्योंकि यीशु मसीह कहता है लास्ट में आके फिर से कि क्या कह रहा है, हम अपने, अपने लोगों से, अपने प्रेम रखने वालों से प्रेम रखते हैं तो उसका क्या फल, क्या महसूल लेने वाला ऐसा भी ऐसा नहीं करते? यदि तुम केवल अपने भाई को नमस्कार करते हो तो कौन सा बड़ा काम करते हो? क्या अन्य जातियां भी ऐसा नहीं करती? तो अगर हम अपने आप, अपने जानने वालों से, अपने प्यार रखने वालों से, जो हमसे प्रेम रखते हैं उनसे ही प्रेम रखते हैं, तो हम कुछ अलग नहीं कर रहे हैं। बाकी लोग, अधर्मी लोग भी ऐसा ही करते हैं। अगर हम केवल अपने जानने वालों को नमस्कार कर रहे हैं तो कोई हम बड़ा काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अधर्मी लोग भी, अन्य जातियां भी ऐसे ही करती हैं। तो हमें अगर अलग होना है, हमें अगर हम कहते हैं कि हम यीशु मसीह के चेले हैं, यीशु मसीह के पीछे चलने वाले लोग हैं, तो हमें उससे ज़्यादा करके दिखाना होगा। तो हमें हर एक को प्रेम करना होगा, हर एक से प्यार करना होगा, चाहे वो हमारा दुश्मन ही क्यों ना हो, हमें उसके लिए भी, उसके बारे में भी अच्छा सोचना होगा, उसके बारे में भी हमें आ, आ, कुछ अपने मन में बुराई नहीं लेके आनी है। क्योंकि आखिरी में वर्ष अड़तालीस में एक बार फिर से मैं बता रहा हूँ कि यीशु मसीह कहते हैं कि सिद्ध बनो जैसा तुम्हारे स्वर्गीय पिता सिद्ध था। तो सिद्ध हम जब ही बन सकते हैं जब हमारे अंदर वो प्रेम होगा, वो प्यार होगा। सिद्ध बनने के लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, और हो सकता है कि हम अपने आप से सिद्ध ना बन सके, अपने आप से उस स्थित, उस ऊंचाई को ना पा सके जो ऊंचाई परमेश्वर हमारे जीवन से चाहता है। तो उसके लिए हमें परमेश्वर के अनुग्रह की जरूरत पड़ेगी। तो हम अपने आप को आज ये सोचे कि ये सचमुच में क्या हमारा जीवन ऐसा है कि मैं सिर्फ अपने जानने वालों को, जो इनसे मेरा बातचीत है, मैं उनसे ही प्रेम रखता हूँ, जो मेरे रिश्तेदार हैं या जो मेरे अपने परिवार के लोग हैं, मैं उनसे ही प्यार करता हूँ, या जिसने मेरे साथ बुरा किया है उसके लिए मेरे मन में अभी भी बुराई है, अभी भी मैं मन में उसके लिए बुराई रख के बैठा हूँ, या उसके बारे में बुरा सोचता हूँ, या हमेशा उसके बारे में ये चाहता हूँ कि उसके साथ भी ऐसा हो, या मैं उसके, उससे बदला लेना चाहता हूँ कि उसने मेरा अगर हज़ार का नुकसान किया तो मैं उसका दो हज़ार का नुकसान करूँ जब मुझे शांति मिलेगी। अगर हमारे मन में ऐसे विचार अभी भी है, अभी भी हम ऐसा सोचते हैं किसी के लिए, तो ये समय है कि हम उन विचारों को बदलें। ये समय है कि हम आज यीशु मसीह की उस शिक्षा को अपने जीवन में लेके आए, जब वो कहता है कि अपने अपने पड़ोसी के समान अपने शत्रु से भी प्रेम रखो। और ये जो शिक्षा है इसको हम अच्छे से जानते हैं और हम ये भी देखते हैं कि यीशु मसीह ने हमारे लिए एग्जाम्पल भी सेट करा है। तो आज जब वो जो एक हमारे लिए एक जैसे एक हाई जंप करने वाले के लिए एक बार होता है और वो उसको पार करता है, और जब वो बगैर छुए उसको पार कर लेता है तो उसके लिए वो परफेक्ट जंप होती है। तो वही परफेक्ट जंप हमारे हमारे को भी लेनी है कि हमारे मन में भी कोई ऐसी दुविधा ना हो, हमारे मन में भी ऐसी कोई छल ना हो, या ऐसी कोई दुबी दबी हुई इच्छा ना हो कि हमारे किसी का नुकसान हो। तो अगर हमारे मन में ऐसा नहीं है तो वो जो परफेक्ट जंप परमेश्वर हमसे चाहता है, जिस तरह से यीशु मसीह कहता है सिद्ध बनो, परफेक्ट बनो, तो वही परफेक्ट हम बनने के लिए अपने आप को आगे कर सकते हैं। तो आज परमेश्वर को हम धन्यवाद करते हैं एक बार फिर से कि उसने हमें याद दिलाया कि केवल हम उस, उस उनको प्रेम ना करें बल्कि उनको भी प्रेम करें जो हमारे बैरी हैं या जो जिनको हम समझते हैं कि वो हमारे बैरी हैं। हमें हर एक जन से प्रेम रखना है, जिस, रखना है जिस तरह से परमेश्वर हर एक इंसान से, हर एक जन से प्रेम रखता है, वही मन हमारा होना चाहिए। हमारे मन में कोई बैर नहीं होना चाहिए, हमारे मन में कोई बदला नहीं होना चाहिए। अगर किसी ने हमारे साथ कुछ गलत किया है तो हमें उसको माफ़ करने का हमारा हृदय होना चाहिए। जिस तरह से यीशु मसीह ने उन लोगों को माफ़ करा जिस जिन्होंने उसको क्रूस पर चढ़ाया, या उस बच्चे ने उसकी प्रार्थना को जब हम देखते हैं कि उसने उन लोगों को माफ़ करा, माफ़ करने के लिए दुआ करी कि जिसने उनको, जिन लोगों ने उसको मारा था या उसको सताया था, उसी तरह से हमें भी अपने मन में उन लोगों के लिए प्रार्थना करनी है जो हमें सताते हैं। हो सकता है कि हमारे जीवन में कोई ऐसी घटना नहीं हुई हो और नहीं हुई होगी कि हमें लोगों ने इतना सताया कि हमारी जान चली जाए, लेकिन हम फिर भी हम उससे ज़्यादा बैर हमारे मन में होता है, तो हमें उस बैर को हमारे मन में से ख़त्म करना है और हर एक इंसान से प्यार करना है। आइए हम प्रार्थना करें। हे पिता परमेश्वर, धन्यवाद करते हैं आज के वचन के लिए, धन्यवाद करते हैं फिर से एक मौका देने के लिए परमेश्वर कि हम आपकी नज़दीकी में आएँ, आपके वचन को सुने परमेश्वर और उससे सीख सकें।
परमेश्वर आज के वचन के लिए धन्यवाद करते हैं, प्रार्थना करते हैं परमेश्वर हम सबको उस पे, उससे सीखने वाला हृदय दीजिए, मन दीजिए परमेश्वर, उसको ग्रहण करने वाला मन दीजिए परमेश्वर, ताकि परमेश्वर हम अपने आप को सुधार सकें और जिस तरह से आप चाहते हैं कि हम सिद्ध बने, हमारे मन में किसी के लिए कोई बैर ना हो, सबके लिए हमारे मन में प्यार हो, वही प्यार परमेश्वर हम सबके मन में लाने में मदद कीजिए परमेश्वर, ताकि हम अपने आप को आपके सामने सिद्ध बना सकें और परमेश्वर आपके उद्धार को पा सके। परमेश्वर एक बार फिर से मैं हम सबको आपके हाथों में सौंपता हूँ, अपनी आशीष हम सब पे बनाए रखिए। ये प्रार्थना आपके प्यारे बेटे खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।